हेलो एंड वेल्कम गाइज टू मैं चानल डी आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं डी एनी और डी एंसी में यूज होने वाले इस्टुमें तो फ्रेंड्स देखते रहिए वीडियो को आखरे तक और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो लेट्स केट स्ट्रेंड्स लेट्स एवा स्टार्ट अब डी एनी या डी एनसी गाइनिक प्रोसेशर तो इसमें यूज होने वाले कंप्लेट इस्टुमेंट मैं आपको बताने जा रहा हूं आप देख रहें मेरे सामने बहुत सा इस्टुमेंट के बारे में बताऊंगा तो देखिए सीखिए और इंजाई कीजिए तो दो सबसे पहले हमारे पास पढ़े हैं त्री स्पेकुलम है तीन स्पेकुलम लेने जिसमें स्मॉल लाच यह दो टाइप के हैं और यह एक सिंगल ब्लेड सिंगल एंड वाला मीडियम साइज का स्पेकुलम है इसमें डबल एंडेट स्पेकुलम बोलते हैं जिसमें दोनों साइड ब्लेड है आप देख सकते हैं और यह हमारे पास एक सिंगल ब्लेड आगे बढ़ते हैं दोसको इसके बाद हमको चाहिए एक सविक्स को कैच करने के लिए पल्स लम उसके बाद चाहिए एक एंटेर वाल्ट रेक्टर जो वाल्ट को अपन प्रट्रेक कर सकते हैं पिर अपने को चाहिए डायलेटर हमारे पास अलग अलग साइज के डायलेटर है उसके बाद चाहिए अपने को क्यूरेट तो क्यूरेट में आप देख सकते हो हमारे पास दो क्यूरेट है जिसमें डबल एंडेड है एक साइड शाप रहता है और दूसरी साइड बलंट रहता है अपने को स्मॉल और मीडियम इसके बाद अपने पास है यह नेक्स इज ओवम पिकप फॉरसेप्स तो बाइचान सब्सक्राइब इससे बाहर ना निकले तो कुछ रिटेंट प्रोड़क्ट पर निकालने के लिए आपने ओवम फॉरसेप्स से भी यूज कर सकते हैं नेक्स सेप में पास सीजर इसलिए बाइचान सब्सक्राइब कर दोक्टर बोले कि अपने को इंट्रेयर प्रेंट डिवाइस कोपर टे वगरा रखना है तो उसके बाद इसका थ्राइट करिंग के लिए और एक पिंटिंग के लिए अपने को स्पंज ओल्डर है हाँ और इसके पाद अपने को एक मेहन चीज चाहिए देएंसी जाए नितने के लिए के लिए के लिए इसको पूसे कर्मन के लिए देखे इसके यहां कि आपको डबल एंडड साहापने देगा और पीछे एक अपने लिए इसमें आप स्रक्शन कनेक्ट कर सकते हैं यह भी हमारे पास अलग अलग साइज के हैं 6,7 और 8 नंबर ओके तो दोस्तों यह कंप्लीट होल डिएंसी और डिएंसी के लिए यूज होने वाल इस्टुमेंट है तो गाइस कैसा लगा मेरा वीडियो तो शेयर शेयर लाइक और सब्सक्राइब प्लीज थैंक यह पर वाचिग मैं वीडियो कर दो